आज की तारीख में मुस्लिम समाज आखिर दहशत में क्यों है? मैं समस्ता हूं, मुस्लिम समाज के लोग भी इस बात पर विशार करते होंगे और जो भी समवेदन्शीन लोग हैं, इमानदारी से देश बक्त लोग हैं, सुधारवादी लोग हैं, समझी कारे करता हैं राजनितिक इमांदार राजनितिक्ये हैं उनको भी इस बात पर सोचना चाहिए कि देश का मुस्लिम समाज आध दह्षत में क्यों है अभी कश्मीर में हमला हुआ उसमें चार मुस्लिम समाज के सैनिक शहीद हुए हाला कि उस पर चर्चा भी चली कि इसको संपरदाइक रूप नहीं दिया जाए पर क्यों नहीं दिया जाए क्यों नहीं का जाए अगर हिंदों की बात करते हैं आप और मुस्लिम समाज के लोग अगर शहीद हुए हैं देश के लिए उन्होंने जान दी है तो क्या वो देशभक्त नहीं है और केवल यही नहीं पीछे भी अगर आप देखें अब्दुलहमीद जी को देखें हमारे जो पूर वराश्पती रहे एपीजे अब्दुलकराम साब को देखें इस सभी देशवक्त रहे हैं लेकिन उस सबके बावजूद भी आज मुसलिम समाज इसने दहश्पत में क्यों है मैं समझता हूँ मुसलिम समाज को इस पीशे पे जरूर आकलन करना पड़ेगा क्योंकि भाजपा सरकार इसने तो पूरी तरह से ठान लिया है कि मुसलिम समाज के जो रोजगार हैं उस रोजगार को पूरी तरसे खत्म कर दिया जाए और ये बिलकुल भीकारी बन के रहे और जिससे वो बहुर भी बुरी हालत में और भी बत्तर हालत में चला जाएगा तो दहशत में है क्योंकि उसका रोजगार छिन रहा है दहशत में है कि उसके जो परसनल मामले हैं उसमें दखलंदाजी की जा रही है दहशत में है कि उनके बच्चों को बेगुना होते भी उठा कर जेलों में बंद कर दिया जाता है वो देहशत में है कि कभी भी उन्हें कहीं भी सामपरदा एक दंगो की आड में आग में जोक दिया जाएगा और उनका कतल आम कर दिया जाएगा मेरा यहां मुस्लिम समाज से भी थोड़ा सक कहना है कि मुस्लिम समाज के भाईयो आप भी सोचें कि कैसी सरकार आपको चाहिए आप भी सोचें कि क्यों ना आप अपने अंदर से जो अच्छे लोग हैं, जो इमानदार लोग हैं, जो समाज के लिए काम करने माले हैं, मरने मिटने वाले लोग हैं, उनको आप आगे लाएं, और सत्ता में भागे दारी लें, अगर ये नहीं हुआ, तो जो हालत चलने हैं, जो भाजपसरकार है ये कल और भी बुरे हालात आपके और हमारे सामने पैदा कर देगी तो हमें इस दहशत से बाहर निकलना है और मेरा कहना एक चीज और मुस्लिम समास से कहना चाहूंगा जो नेता जो पार्टियां आपको गुमरह करती हैं आपस जूटे वादे करती हैं आपको सबस बाग दिखाती हैं उनसे भी आपको साफधान रहना पड़ेगा और ये आपको सोचना पड़ेगा कि कौन नेता, कौन व्यक्ती, कौन पार्टी, इमानदारी से जो सचे आपके सामने रख रही है और कौन पार्टी, कौन नेता, पूरी इमानदारी और पूरी ताकत के साथ आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर आपकी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है अगर ऐसा नहीं कि आपने और आने वाले समय में आपने बिना सोचे समझे ही वोट दी ये राजनीती में और पूरी मेहनत और पूरी मानदारी के साथ आने वाले समय में अपनी तरक्की के लिए काम करो, राजनीती में अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करो